Hello everyone, welcome back to our channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Senior Citizens को इनकम टैक्स में कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, 25 डिडक्शंस या फिर कह लें बेनिफिट्स हमने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। और रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में एक बोनस टिप है, एक ऐसे बेनिफिट के बारे में हमने बताया है जिसके बारे में कोई भी डिस्कस नहीं करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Income tax point of view से देखें तो Senior Citizens को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहली कैटेगरी जहां पर कि आप 60 इयर्स से अबव हो जाते हैं। दूसरी कैटेगरी आती है स्पेसिफाइड Senior Citizens की, वो लोग जो कि 75 इयर्स या उससे ज़्यादा के हैं। और तीसरी कैटेगरी आती है सुपर Senior Citizens की, जहां पर कि आप 80 इयर्स अबव हो जाते हैं। तो इनकम टैक्स में इन तीन कैटेगरीज के हिसाब से ही Tax benefits डिवाइड किए गए हैं। चलिए आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए फाइनेंशियल ईयर होता है 23-24, जो कि स्टार्ट होता है अप्रैल 23 से और एंड होता है मार्च 24 को। अगर इस पीरियड के दौरान आपकी एज 60 इयर्स या 80 इयर्स के अबव चली जाती है तो आप सीनियर सिटीजन या फिर सुपर सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आ जाते हैं और जो भी बेनिफिट्स हमने आज इस वीडियो में डिस्कस किए हैं वो आप अवेल कर सकते हैं, जिसके लिए अभी इनकम टैक्स फाइलिंग स्टार्ट हो चुकी है। सबसे पहला बेनिफिट जो Senior Citizens को होता है वो है higher basic exemption limit. Basic exemption limit वो होती है जहाँ तक कि आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है। तो अगर हम जनरल पब्लिक की बात करें तो 2.5 लाख रुपए तक की लिमिट है जिस पर कि कोई भी टैक्स नहीं देना होता है। लेकिन अगर Senior Citizens की बात करते हैं तो Senior Citizens के केस में ये लिमिट है 3 लाख रुपए और अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आते हैं तो ये लिमिट हो जाती है 5 लाख रुपए। लेकिन अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में ऑप्ट करेंगे तो सभी लोगों के लिए 3 लाख रुपए ही बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है। अगर आपकी इनकम इस लिमिट के अंदर फॉल कर रही है तो आपको कोई भी टैक्स भी नहीं देना होता, साथ ही आईटीआर फाइल करना भी मैंडेटरी नहीं होता है। चलिए देखते हैं दूसरा benefit, no advance tax liability. Section 207 और सेक्शन 208 इसको कवर करता है, जिसमें कहा गया है कि अगर ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर आपकी टैक्स लायबिलिटी दस हज़ार रुपये से ज़्यादा की बनती है तो आपके लिए एडवांस टैक्स पेमेंट करना कंपल्सरी हो जाता है। और अगर आप इसका पेमेंट नहीं करते हैं ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर तो at the time of ITR filing आपको सेक्शन 234 बी और 234 सी के अंदर इंटरेस्ट देना पड़ता है। लेकिन ये सेक्शंस Senior Citizens के लिए नहीं हैं। अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं, आपको एडवांस टैक्स पे करने की लायबिलिटी नहीं है। जो भी आपका टैक्स बनेगा वो आप at the time of ITR filing पे कर सकते हैं और उस पर कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं किया जाता है। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि प्रोवाइडेड कि आपकी कोई भी बिजनेस इनकम ना हो।
अगर बिजनेस इनकम है आपकी तो फिर आपके ऊपर भी एडवांस टैक्स लायबिलिटी बनती है और आपको ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर अपना एडवांस टैक्स पे कर देना चाहिए। तीसरा बेनिफिट आता है TDS deducted on fixed deposits, section है 194 ए। जब भी हम बैंक में कोई एफडीज बनवाते हैं तो उस पर बैंक टीडीएस डिडक्ट करता है सेक्शन 194 ए के अंदर। अगर आपका इंटरेस्ट चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाता है तब बैंक आपका टीडीएस डिडक्ट करता है। लेकिन अगर हम Senior Citizens की बात करें तो उनके केस में ये लिमिट होती है पचास हज़ार रुपये। अगर आपका एफडी से इंटरेस्ट पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा का है तभी बैंक आपके इंटरेस्ट पर टीडीएस डिडक्ट करता है। अगर आपका इंटरेस्ट पचास हज़ार रुपये से कम का बन रहा है और आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो कोई भी टीडीएस डिडक्ट नहीं किया जाता है। नेक्स्ट आता है स्टैंडर्ड डिडक्शन फ्रॉम पेंशन। आप एक सीनियर सिटीजन हैं, आपको सैलरी मिल रही है या फिर आपको पेंशन मिल रही है, दोनों से ही आप स्टैंडर्ड डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं पचास हज़ार रुपये का। और ये डिडक्शन आपको दोनों ही रिजीम्स के अंदर मिलता है, चाहे वो ओल्ड रिजीम हो और चाहे वो न्यू रिजीम हो, दोनों में ही आप सैलरी या फिर पेंशन से पचास हज़ार रुपये का स्टैंडर्ड डिडक्शन ले सकते हैं। इसके बाद है सेक्शन एटी डी में मेडिकल एक्सपेंडिचर। इनकम टैक्स में हमें मेडिकल खर्चों के ऊपर डिडक्शन मिलता है, लेकिन अगर हम जनरल पब्लिक की बात करें तो ये डिडक्शन उनको सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये तक ही मिलता है, और वो भी तब जबकि उन्होंने मेडिक्लेम इंश्योरेंस लिया हो। लेकिन Senior Citizens को यहाँ पर बेनिफिट दिया गया है। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं और आपके कुछ भी मेडिकल खर्चे हैं, जैसे कि मेडिकल के बिल्स हैं, सर्जरी के बिल्स हैं, कोई मेडिसिन के बिल्स हैं, तो उनका डिडक्शन आप ले सकते हैं अप टू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, और मैक्सिमम ये डिडक्शन आप एक लाख रुपए तक ले सकते हैं। कैसे? मान लेते हैं कि आप भी सीनियर सिटीजन हैं और आपके पेरेंट्स भी सीनियर सिटीजन हैं, तो आप अपने लिए भी पचास हज़ार रुपये का डिडक्शन ले सकते हैं और अपने पेरेंट्स के लिए भी पचास हज़ार रुपये का डिडक्शन ले सकते हैं मेडिकल बिल्स के ऊपर। तो इस तरह से एक लाख रुपए की ये लिमिट पूरी हो जाती है। लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस भी हैं। क्या है कंडीशन? कि जो भी आप पेमेंट करेंगे वो ऑनलाइन मोड से होना चाहिए। अगर कैश में आप पेमेंट करते हैं तो उसे कंसिडर नहीं किया जाता है। साथ ही आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, मेडिकल बिल्स होने चाहिए, जो भी आप खर्चा क्लेम कर रहे हैं उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आपके पास होना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन कि जिन भी खर्चों के लिए आप ये डिडक्शन क्लेम कर रहे हैं उसका मेडिकल इंश्योरेंस नहीं होना चाहिए या उन खर्चों के लिए कोई भी मेडिक्लेम पॉलिसी आपके पास नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि आपको उन खर्चों के लिए इंश्योरेंस कंपनी से कोई भी रिम्बर्समेंट नहीं आना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप, ये भी कवर होता है सेक्शन एट्टी डी के अंदर और इसमें आपको डिडक्शन मिलता है अप टू पाँच हज़ार रुपये। और इसकी खास बात क्या है कि आप कैश में किए गए खर्चों को भी इसके अंदर क्लेम कर सकते हैं। कोई भी ड्यूरिंग द ईयर आपके मेडिकल एक्सपेंसेस हैं, जैसे कि ब्लड टेस्ट है, एक्सरे है, डेंटिस्ट की फ़ीस है या आई चेकअप करवाया है उसकी फ़ीस है, कोई भी आपके पास मेडिकल एक्सपेंसेस हैं जिसका कि आपके पास प्रॉपर बिल है या इनवॉइस है, तो उसे आप as a preventive health checkup claim कर सकते हैं। लिमिट है पाँच हज़ार रुपये की और कैश में किए गए खर्चे भी अलाउड हैं। लेकिन बस इतना ध्यान रखना है कि ये सेक्शन एट्टी डी की ओवरऑल लिमिट है। अगर आपने एट्टी डी की पूरी लिमिट अवेल कर ली है पचास हज़ार रुपये, तो फिर आप अलग से ये पाँच हज़ार क्लेम नहीं कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है क्रिटिकल डिजीजेस के लिए डिडक्शन, जिसका कि सेक्शन है eighty D D B. Income tax में कुछ ऐसी डिजीजेस स्पेसिफाई की गई हैं जिसके के लिए डिडक्शन मिलता है Senior Citizens को, और ये स्पेसिफाइड डिजीज़ हो सकती हैं जैसे कि कैंसर, एड्स, थैलेसीमिया, हेमोफीलिया, तो कुछ इस तरह की क्रिटिकल डिजीजेस स्पेसिफाई की गई हैं और डिडक्शन मिलता है अप टू वन लाख रुपीज़। लेकिन अगर हम जनरल पब्लिक की बात करें तो डिडक्शन मिलता है सिर्फ चालीस हज़ार रुपये का, लेकिन Senior Citizens को डिडक्शन मिलता है एक लाख रुपए तक। लेकिन यहाँ पर भी कंडीशन क्या है कि पेमेंट जो होगा वो ऑनलाइन मोड से होना चाहिए, चाहे आपने चेक से किया हो, चाहे डीडी से किया हो, चाहे यूपीआई से किया हो, लेकिन कैश में अगर आपने पेमेंट कर दिया तो अलाउड नहीं होगा। साथ ही आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए, बिल्स होने चाहिए, डॉक्टर की रिपोर्ट भी होनी चाहिए। इसके बाद है इंटरेस्ट डिडक्शन, सेक्शन है eighty T T B. Senior citizens को बैंक से या पोस्ट ऑफिस से जो भी इंटरेस्ट अर्न होता है, चाहे वो सेविंग अकाउंट से हो रहा हो और चाहे वो फिक्स्ड डिपॉजिट से हो रहा हो, उस पर डिडक्शन मिलता है अप टू फिफ्टी थाउजेंड, जबकि एक नॉन सीनियर सिटीजन को ये डिडक्शन नहीं मिलता है। उनके लिए होता है सेक्शन एट्टी टी टी ए, जहाँ पर कि उनको सिर्फ सेविंग इंटरेस्ट के अमाउंट पर डिडक्शन मिलता है और वो भी होता है सिर्फ दस हज़ार रुपये तक। तो Senior Citizens को यहाँ बेनिफिट दिया गया है, पचास हज़ार तक डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं और इसमें फिक्स्ड डिपॉजिट का इंटरेस्ट भी इंक्लूड होता है। इसके बाद आता है सेक्शन वन नाइन्टी फोर पी। ये सेक्शन सिर्फ स्पेसिफाइड Senior Citizens के लिए है जिनकी की एज 75 इयर्स या उससे ज़्यादा हो चुकी है। अगर आप इस सेक्शन में जो कंडीशंस स्पेसिफाई की गई हैं वो फुलफिल करते हैं तो आपके लिए आईटीआर फाइलिंग करना मैंडेटरी नहीं है। आपके बिहाफ पर आपका बैंक आपका आईटीआर फाइल करता है। कंडीशंस क्या-क्या बताई गई हैं? पहला तो यही कि आपकी एज 75 इयर्स एंड अबव होनी चाहिए। दूसरा, आप इंडिया के रेसिडेंट हों। फिर इसके बाद है कि आपकी सिर्फ पेंशन इनकम होनी चाहिए और बैंक से इंटरेस्ट इनकम होनी चाहिए। और इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या कि ये जो पेंशन इनकम है और जो ये बैंक इंटरेस्ट है, ये दोनों आपका एक ही बैंक से अर्न होना चाहिए। अगर किसी दूसरे बैंक से भी आपकी इंटरेस्ट इनकम आ रही है तब ये सेक्शन आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता है।
तो क्या क्या कंडीशन है कि पेंशन इनकम होनी चाहिए, बैंक इंटरेस्ट होना चाहिए और दोनों ही चीज़ें एक ही बैंक से आनी चाहिए। अगर ये सभी कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं तो आप बैंक में एक डिक्लेरेशन सबमिट करते हैं फॉर्म नंबर ट्वेल्व बी बी में। इस डिक्लेरेशन में आप स्पेसिफाई करते हैं आपकी इनकम कितनी है, आपको डिडक्शन कौन-कौन से क्लेम करने हैं। इसके बाद बैंक आपका सारा टैक्स कैलकुलेट करता है और जितना भी आपका टैक्स बन रहा है वो उतना टीडीएस काट के गवर्नमेंट को जमा करवा देता है। तो इस केस में आपको आईटीआर फाइल नहीं करनी पड़ती है, बैंक आपके बिहाफ पर फाइलिंग करता है। नेक्स्ट आता है आईटीआर इन पेपर फॉर्म। अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन हैं, ये सिर्फ 80 साल से ऊपर वालों के लिए है। अगर आप एक सुपर सीनियर सिटीजन हैं तो आपको आईटीआर फाइलिंग ऑनलाइन मोड में फाइल करने की नेसेसिटी नहीं है। आप चाहें तो पेपर फॉर्म में भी इसे फाइल कर सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड आपके लिए अवेलेबल हैं। आप चाहें तो ऑनलाइन फाइलिंग कर सकते हैं और चाहें तो आप ऑफलाइन फाइलिंग भी कर सकते हैं। फिजिकल फॉर्म आप सबमिट कर सकते हैं और इसके लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे सेंटर्स भी बनाए हुए हैं। आप सेंटर्स पे जाके हेल्प ले सकते हैं। और यहाँ पर जो पर्टिकुलरली आईटीआर फाइल की जाती है वो आईटीआर वन और आईटीआर फोर है। नेक्स्ट है नो टीडीएस डिडक्शन। आपकी बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट्स हैं और आप चाहते हैं कि उस पर टीडीएस डिडक्ट ना हो तो आप बैंक में फॉर्म नंबर फिफ्टीन एच भर के जमा कर सकते हैं और इस फॉर्म के जमा होते ही बैंक आपकी एफडी पर टीडीएस काटना बंद कर देता है। ये फॉर्म आपको beginning of the year submit करना होता है, जैसे कि अप्रैल में आप इसे सबमिट करेंगे। और फॉर्म सबमिट करने के लिए एक कंडीशन क्या है कि आपकी जो इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से कम होनी चाहिए। मतलब कि अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो आपकी इनकम तीन लाख रुपए से कम की होनी चाहिए और अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन हैं तो आपकी टोटल इनकम पाँच लाख रुपए से कम की होनी चाहिए, तभी आप ये फॉर्म जमा करेंगे। फॉर्म जमा करने पर बैंक आपका टीडीएस नहीं काटेगा और इन केस गलती से बैंक आपका टीडीएस काट लेता है तो आपको सिर्फ अपनी आईटीआर फाइल करनी है और अपने टीडीएस का रिफंड क्लेम कर लेना है। अगर हम एक नॉन सीनियर सिटीजन की बात करें तो उन्हें जमा करना होता है फॉर्म फिफ्टीन जी और उसे वो तब जमा करते हैं जबकि उनकी इनकम बिलो एग्जेम्पशन लिमिट यानी कि ढाई लाख रुपए से कम की है। इसके बाद नेक्स्ट आता है ITR filing mandatory if TDS exceeds the specified limit. अगर हम एक नॉन सीनियर सिटीजन की बात करें तो आईटीआर फाइलिंग आपके लिए मैंडेटरी है अगर आपका टीडीएस पच्चीस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा का है। हमारा टीडीएस कितना है ये हमें कैसे पता चलता है, तो इसके लिए हम ट्वेंटी सिक्स ए एस या फिर अपना ए I S view कर सकते हैं। वहाँ से हमें पता चल जाता है कि हमारी इनकम पर कितना टीडीएस डिडक्ट हुआ है। लेकिन अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो ये लिमिट हो जाती है पचास हज़ार रुपये की। अगर आपका टीडीएस पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा का है तभी आपके लिए आईटीआर फाइलिंग मैंडेटरी है।
इसके बाद आता है सेक्शन 87 ए टैक्स रिबेट। अगर हमारी नेट इनकम पाँच लाख रुपए के अंदर आती है तो हमें टैक्स में रिबेट मिल जाता है और ये रिबेट मिलता है हमें बारह हज़ार पाँच सौ रुपये तक और इससे हमारा टैक्स निल हो जाता है। ये लिमिट है ओल्ड टैक्स रिजीम में। अगर हम न्यू टैक्स रिजीम में जाते हैं तो इसी लिमिट को इंक्रीज़ करके सात लाख रुपए कर दिया गया है। तो 87 ए का रिबेट हमें न्यू रिजीम के अंदर सात लाख रुपए तक की इनकम पर मिलता है और हमारा टैक्स ज़ीरो हो जाता है। टैक्स बेनिफिट हमें यहाँ पर कितना मिलता है? पच्चीस हज़ार रुपये तक टैक्स बेनिफिट मिलता है। और सात लाख रुपए तक अगर हमारी नेट इनकम आ रही है तो हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता। ये सभी कैटेगरी के लोगों के लिए है, चाहे आप नॉन सीनियर सिटीजन हैं और चाहे आप एक सीनियर सिटीजन हैं। नेक्स्ट है मार्जिनल रिलीफ। असेसमेंट ईयर 24-25 से ही मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ है और ये भी कवर होता है सेक्शन 87 ए रिबेट के अंदर। इसमें कहा गया है कि अगर आप न्यू रिजीम में जाते हैं और आपकी इनकम सात लाख रुपए से ज़्यादा हो रही है तो आपको टैक्स स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स नहीं देना है, तब आपके लिए मार्जिनल रिलीफ है। और ये रिलीफ हमें कौन सी लिमिट तक मिलता है? अगर आपकी इनकम सात लाख और सात लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये के बीच में आती है तो टैक्स में मार्जिनल रिलीफ मिलता है। इस लिमिट के बीच में अगर हमारी इनकम आती है तो हमें टैक्स स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स पे नहीं करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम ओल्ड टैक्स रिजीम की बात करें तो, तो पाँच लाख रुपए से जैसे ही हमारी इनकम थोड़ी सी ज़्यादा होती है तो हमें टैक्स स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स पे करना पड़ता है। लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में अगर सात लाख रुपए से ज़रा सी भी हमारी इनकम ज़्यादा हो गई, मान लेते हैं कि सात लाख एक हज़ार रुपये हो गई, तो हमें टैक्स स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स पे नहीं करना होता है, बल्कि हमें सिर्फ एक हज़ार रुपये का पेमेंट करना होता है। और यही है मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट पर हमारा डिटेल्ड वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके बाद है long term capital gain exemption on shares and mutual funds. अगर हम शेयर्स या म्यूचुअल फंड्स को सेल आउट करते हैं तो उस पर अगर हमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो रहा है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हमें कब होता है? जब हम शेयर्स या म्यूचुअल फंड्स को एक साल के लिए होल्ड करते हैं और फिर उसे सेल आउट करते हैं, तो उस पर जो हमें गेन होता है, प्रॉफिट होता है, उसको हम लॉन्ग टर्म बोलते हैं। तो लॉन्ग टर्म के केस में हमें एक लाख रुपए तक एग्जेम्पशन मिलता है। अगर एक लाख रुपए से ज़्यादा है हमारा प्रॉफिट, तभी हमें उसके ऊपर टैक्स देना है, जो कि लगता है स्पेशल रेट से at the rate of ten percent. लेकिन अगर हमारा जो प्रॉफिट है वो एक लाख रुपए से कम का है तो हमें पूरा एग्जेम्पशन मिल जाता है और हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। पर यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये सिर्फ इक्विटी शेयर्स या इक्विटी म्यूचुअल फंड्स के लिए ही है। अगर आप डेट फंड्स लेते हैं तो वहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस चेंज हो जाते हैं, मतलब टैक्स रेट्स चेंज हो जाते हैं। इसके बाद है चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस।
चैप्टर सिक्स ए में हमें काफ़ी सारे डिडक्शंस मिलते हैं जो कि Senior Citizens के लिए भी इक्वली एप्लीकेबल हैं, जैसे कि सेक्शन एट्टी सी, जिसमें कि आप पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट करते हैं, एनएससी ले सकते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना ले सकते हैं, ईएलएसएस म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एलआईसी है। तो इन सारी चीज़ों में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो यहाँ पर आपको डिडक्शन मिलता है अपनी ग्रॉस टोटल इनकम से और डिडक्शन आप ले सकते हैं डेढ़ लाख रुपए तक। इसी तरह से सेक्शन एट्टी डी डी है, जहाँ पर कि क्रिटिकल डिजीज़ेस के लिए डिडक्शन मिलता है और ये डिडक्शन आप सिर्फ डिसेबल्ड डिपेंडेंट के लिए ले सकते हैं। ये डिडक्शन खुद के लिए नहीं लिया जाता है। अगर आपका कोई डिपेंडेंट है जो कि डिसेबल्ड है तो डिडक्शन ले सकते हैं और ये मिलता है सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ अगर डिजीज़ क्रिटिकल है और one lakh twenty five thousand rupees तक अगर डिजीज़ बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। अप टू एट्टी परसेंट की डिसेबिलिटी है तो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तक का डिडक्शन ले सकते हैं। इसके बाद आता है section eighty E, interest on education loan. Education loan लिया है आपने बच्चों की पढ़ाई के लिए तो उस पर इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है और ये डिडक्शन अनलिमिटेड है। जितना भी आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उतना पूरा आप इनकम टैक्स में डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। फिर आता है section eighty G G, rent paid to landlord. अगर आप रेंटेड हाउस में रहते हैं तो जो भी आप रेंट पे करते हैं अपने लैंडलॉर्ड को उसका डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं और लिमिट है अप टू सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। लेकिन रेंट के प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, रेंट रिसीट्स होनी चाहिए और साथ ही जो आप रेंट पे कर रहे हैं वो ऑनलाइन मोड से होना चाहिए। इसके बाद आता है section eighty G, donation to trust और इंस्टीट्यूशंस। किसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूट या ट्रस्ट को आप डोनेशन पे कर रहे हैं तो उसका डिडक्शन मिलता है अप टू स्पेसिफाइड लिमिट। इसके बाद आता है interest on home loan section twenty four B. आपने होम लोन लिया हुआ है और उसकी ईएमआई का पेमेंट कर रहे हैं तो इंटरेस्ट पोर्शन और प्रिंसिपल पोर्शन दोनों का डिडक्शन मिलता है इनकम टैक्स में, लेकिन ये सिर्फ ओल्ड रिजीम के अंदर है। पहले हम ओल्ड रिजीम को डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद न्यू रिजीम को डिस्कस करेंगे जिसमें कि ये प्रोविजंस चेंज हो चुके हैं। तो ओल्ड रिजीम के अंदर इंटरेस्ट पोर्शन पर हमें up to two lakhs rupees deduction मिलता है और प्रिंसिपल पोर्शन पर सेक्शन एट्टी सी में अप टू डेढ़ लाख रुपए डिडक्शन मिलता है। और ये डिडक्शन दोनों ही केसेस में आप ले सकते हैं, चाहे तो आपका हाउस सेल्फ ऑक्यूपाइड है, आप खुद उसमें रहते हैं, या फिर वो लेट आउट है, आपने उसे रेंट पे दिया हुआ है, तब भी आप ये दोनों डिडक्शंस ले सकते हैं। अब बात करते हैं न्यू रिजीम की। न्यू रिजीम के अंदर आपको ये डिडक्शन होम लोन का तभी मिलता है जबकि आपकी प्रॉपर्टी लेट आउट है, आपने उसे रेंट पे दिया हुआ है, तभी हमें ये डिडक्शन मिलता है। और इंटरेस्ट पोर्शन का डिडक्शन मिलता है, प्रिंसिपल पोर्शन पर कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है।
इंटरेस्ट पोर्शन पर कितना डिडक्शन मिलेगा, तो यहाँ पे कोई भी लिमिट स्पेसिफाई नहीं है, अनलिमिटेड अमाउंट का डिडक्शन मिलता है। रेंटल वैल्यू में से आपका जो भी इंटरेस्ट पोर्शन है वो डिडक्ट हो जाता है और जो भी बैलेंस बचेगा वो बैलेंस आगे के ईयर्स में कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है न्यू रिजीम के अंदर। इसके बाद है डिडक्शंस फ्रॉम रेंटल वैल्यू। अगर आपने अपनी हाउसिंग प्रॉपर्टी को रेंट पे दिया हुआ है, आपको इनकम जनरेट हो रही है, आपको रेंट रिसीव हो रहा है, तो दोनों ही रिजीम्स के अंदर, चाहे वो ओल्ड रिजीम हो और चाहे वो न्यू रिजीम हो, आपको म्यूनिसिपल टैक्सेस का डिडक्शन मिलता है। जो भी आप टैक्सेस पे करते हैं अपने हाउसिंग के लिए, उसका डिडक्शन आप रेंटल वैल्यू से क्लेम कर सकते हैं। इसके बाद है higher interest rate in banks. Senior citizens को अपने फिक्स डिपॉजिट्स पर हायर इंटरेस्ट रेट्स मिलते हैं as compare to non senior citizens. Senior citizens छः परसेंट, सात परसेंट या फिर किसी किसी सिचुएशन में आठ परसेंट तक का भी इंटरेस्ट ले सकते हैं, लेकिन एक नॉन Senior Citizens को इसके कंपैरिजन में काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट्स मिलते हैं एफडीज़ के ऊपर। इसके बाद आता है tax slab rate senior citizen के लिए। Senior Citizens और सुपर Senior Citizens के लिए टैक्स स्लैब रेट्स क्या होते हैं ये भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसके लिए हम आ जाते हैं इनकम टैक्स के पोर्टल पर। Senior Citizens के लिए ओल्ड टैक्स रिजीम में तीन तरह के रेट्स हैं। तीन लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है। तीन लाख से पाँच लाख रुपए तक की इनकम पर पाँच परसेंट का रेट है। पाँच लाख से दस लाख रुपए तक बीस परसेंट का रेट है और अबव टेन लाख रुपीज़ थर्टी परसेंट का टैक्स रेट है। अगर न्यू रिजीम में देखेंगे तो यहाँ पर पांच तरह के रेट्स हैं। न्यू रिजीम में सभी के लिए रेट सेम ही हैं, चाहे आप नॉन सीनियर सिटीजन हो, चाहे आप सीनियर सिटीजन हो और चाहे आप सुपर सीनियर सिटीजन हो, सभी कैटेगरी के लोगों के लिए यहाँ पर सेम रेट्स हैं। तो तीन लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं है यहाँ पर भी। इसके बाद है तीन लाख से छः लाख रुपए, जिस पर पाँच परसेंट का रेट लगता है। छः लाख से नौ लाख रुपए के बीच में आती है इनकम तो दस परसेंट का रेट है। नौ लाख से बारह लाख पर पंद्रह परसेंट का रेट है। बारह लाख से पंद्रह लाख पर बीस परसेंट का रेट है और अबव पंद्रह लाख थर्टी परसेंट का रेट है। अब सुपर Senior Citizens के लिए देख लेते हैं। सुपर सीनियर्स के लिए भी न्यू टैक्स रिजीम में सेम वही रेट्स हैं जो हमने अभी देखे हैं। इसके अलावा अगर हम ओल्ड रिजीम में जाते हैं तो यहाँ पर रेट्स चेंज होते हैं। पाँच लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं है। पाँच लाख से दस लाख रुपए के बीच में आता है बीस परसेंट का रेट और दस लाख से ऊपर लगता है तीस परसेंट का रेट। यहाँ पर पाँच परसेंट और दस परसेंट के रेट्स नहीं हैं। तो यहाँ पर हम ऑलरेडी चौबीस बेनिफिट्स देख चुके हैं जो कि Senior Citizens को मिलते हैं। चलते हैं अपने पच्चीसवें बेनिफिट की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर लोग आपको इस बेनिफिट के बारे में नहीं बताते हैं या बहुत ही कम लोगों को इसके बारे में पता होता है। तो Senior Citizens को एक और बेनिफिट मिलता है, वो है रिवर्स मॉर्गेज लोन का।
और ये बेनिफिट सिर्फ Senior Citizens को ही मिलता है, नॉन Senior Citizens को ये बेनिफिट नहीं मिलता है। बैंक्स एक ईएमआई फिक्स कर लेते हैं मंथली या फिर क्वार्टरली आपकी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में। बैंक्स आपकी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी को वैल्यू करते हैं, उसकी वैल्यू निकालते हैं और एक मंथली या क्वार्टरली ईएमआई फिक्स कर लेते हैं। ये ईएमआई बैंक्स आपको पे करते रहते हैं और इसके बदले में आप अपनी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी उनको मॉर्गेज कर देते हैं या फिर गिरवी रख देते हैं। बैंक आपको इसके लिए जो भी पेमेंट कर रहा है ईएमआई का, उससे आप अपनी day to day financial expenses incur कर सकते हैं। जो भी आपके डेली रूटीन के खर्चे हैं वो आप निकाल सकते हैं और आप उस प्रॉपर्टी के अंदर खुद रह भी सकते हैं। जिस पर्सन ने प्रॉपर्टी को मॉर्गेज किया है, अगर उसकी डेथ हो जाती है तो जो उसका स्पाउस है वो भी उसमें रह सकता है और वो भी ईएमआई का बेनिफिट ले सकता है। लेकिन जब सभी सर्वाइविंग पार्टनर्स की डेथ हो जाती है तो बैंक उस हाउस को सोल्ड कर देता है और अपना लोन रिकवर कर देता है। लीगल ईयर अगर चाहे तो वो तो वो लोन का अमाउंट बैंक को पे करके प्रॉपर्टी को अगेन वापस ले सकता है। तो ये होता है रिवर्स मॉर्गेज लोन में, जिसमें बैंक आपको पेमेंट करता है और आप अपने डे टू डे खर्चे इससे निकाल सकते हैं। ये बिल्कुल उल्टा होता है होम लोन से। होम लोन के केस में आप ओनर तभी बनते हैं जबकि आपका होम लोन कंप्लीट हो जाता है। इसके साथ ही आपको बैंक को ईएमआई पे करनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पर उल्टा होता है, बैंक आपको ईएमआई पे करता है। इसके अलावा एक और बेनिफिट जो यहाँ पर रह गया वो है फैमिली पेंशन का बेनिफिट। अगर आपको पेंशन मिलती है या सैलरी मिलती है और उसके साथ साथ में आपको फैमिली पेंशन भी मिलती है तो उस पर भी डिडक्शन लिया जा सकता है। डिडक्शन कितना मिलता है? अप टू फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ या फिर one third of the family pension amount whichever is less, तो इतना आप डिडक्शन ले सकते हैं। पेंशन से तो मिलेगा ही पचास हज़ार रुपये का डिडक्शन, साथ ही फैमिली पेंशन से भी डिडक्शन ले सकते हैं। तो ओवरऑल इस वीडियो में हमने 26 बेनिफिट्स कवर किए हैं जो कि Senior Citizens को मिलते हैं। आई होप वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। Thank you so much for watching this video. Video पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.